जी, Sunita Duggal जी, ये जो दो गिरफ्तारियां आज हुई हैं, ये क्या पहले नहीं हो सकती थी? नंबर एक। लेकिन दूसरी तरफ कहीं ना कहीं सिलेक्टिव टारगेटिंग भी है या नहीं? आपको लगता है कि क्योंकि आज BJP ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कही, करी और कहा कि ये 4 मई का वीडियो 19 जुलाई को निकलना भी शायद कहीं ना कहीं एक कॉन्स्पिरेसी है, इस पर आपके पास कोई सबूत?
नविका जी देखिए, ऐसा है कि ये जिस तरह की ओछी राजनीति जो है वो आज चल रही है, आप समझ सकते हैं इस बात को कि आ, सच में ही 20 तारीख को जो है वो संसद शुरू होनी होती है और 19 तारीख को जो है वो इस तरह का वीडियो निकलता है, तो इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि ये बहुत विभत्स जो है, ये कुकृत्य जो है, उन पापियों को हर हालत में सजा मिलनी चाहिए। लेकिन क्या हमें ये भी नहीं ध्यान रखना चाहिए कि जो राजस्थान के अंदर जो है वहां की जो दिव्या मदेरना वहां के विधायक हैं, वो ये कहती हैं कि जिस तरह का ये रेप प्रदेश बन गया है, मुझे घर से बाहर निकलते हुए डर लगता है। इसके साथ साथ वहां पर शांति धारीवाल जी जो वहां के मंत्री हैं, वो ये कहते हैं कि ये तो मर्दों का प्रदेश है, यहाँ पर रोज जो है रेप के केस इतने बढ़ रहे हैं, ये प्रदेश रेप प्रदेश बन गया है, तो ये तो मर्दों का देश है, ऐसी चीजें तो होती रहती हैं। जब जब जिस जिस नेता ने इस तरह की जो है वो एक ऐसा प्रस्तुत किया है इस तरह की बात को, उसी वो उसका एक बहुत बड़ा कारण भी बनता है कि जो समाज के जो लड़के हैं, जो समाज के अपराधी प्रवृत्ति के लोग हैं, वो इन बातों को बहुत हल्के में लेकर और समझते हैं कि इस तरह की हरकतें करने से उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी।
लेकिन Sunita Duggal जी, अब manipur में लोग राजस्थान के मंत्री को सुनकर ये कर रहे हो, इसकी तो कोई पुष्टि नहीं हो सकती।
ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, मैं मानती हूँ कि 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 जी manipur में मैं मानती हूँ इस मैं जी नहीं, लेकिन जी जी जी
लेकिन Sunita Duggal जी, सवाल आज फिर भी वही का वही है। आज अगर दो गिरफ्तारियां हो सकती हैं तो 77 दिन तक मौन क्यों था? अगर आप कह रही हैं कि कल कॉन्स्पिरेसी के तहत एक वीडियो वायरल हुआ, तो अगर सरकार को पता था तो सरकार ने इसकी पहले संज्ञान क्यों नहीं लिया, दुनिया को क्यों नहीं बताया कि इस तरह की घटनाएं हुई हैं और इस घटना पर यह एक्शन हुआ है?
हाँ वही तो बात है।
क्या सरकार भी कहीं ना कहीं कुछ छुपाना चाहती है?
वो, वो नविका जी दस सेकंड।
जी आ रही हूं वारिस पठान जी।
नविका जी देखिए, ये आप सुनिए मेरी बात की जो जी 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 जो वहां के वहां के जो एडवाइजर हैं रजत जी, अगर आपने उनको सुना हो तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि तीन चार तारीख को ये घटनाएं दोनों तरफ से बहुत जबरदस्त तरीके से हुई हैं और बहुत सी एफआईआर उसके अंदर दर्ज की गई है। ये बात के लिए मैं भी एग्री करती हूं कि कार्रवाई जो है जितनी शीघ्र होनी चाहिए थी उतनी शीघ्रता के साथ नहीं हुई।
मुझे एक सवाल पूछना है, एक ही लाइन।
इस बात की अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल जो है manipur सर, manipur सरकार की बनती है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूंगी कि उसके बाद से आदरणीय हमारे यूनियन जो गृह मंत्री जी हैं वो वहां पर पहुंचे हैं और उसके बाद से वहां पर जो है हालात जो काफी सुधार है उनमें पहले से बहुत ज्यादा सुधार है उसके अंदर,
मैं बोलूं मैं बोलूं।
वारिस पठान जी,
नाविका जी एक लाइन।
और वहां पर पॉलिटिकल पार्टी जितनी भी
वारि, आ रही आ रही हूं
हाँ क्या सुधार है।
हैं उन सब की एक समिति बनाई गई है ताकि
तहसीन पूनावाला जी। वारिस पठान जी, काफी देर से हाथ
देखिए देखिए
इसके ऊपर
उठा के खड़े।
नाविका
वारिस
इसके ऊपर कोई
जी,
पठान जी, सवाल ये है, सवाल ये है
ना कोई समाधान निकाला जा सके, इस समस्या का, इस समस्या
सुनिए सुनिए
कि आज
का जड़ से जो है इसका कोई
सुनिए,
आज chief minister Biren Singh ji press conference भी कर रहे हैं, गिरफ्तारियों का इंफॉर्मेशन भी दे रहे हैं।
समाधान निकाला जा सके। जी
इससे पहले उन्होंने 77 दिन नहीं लिया और कह रही है इतने वहां पर 3 और 4 मई को घटनाएं हुई कि शायद हिसाब किताब रखना भूल गई वहां की सरकार, इसीलिए 14 दिन बाद जीरो एफआईआर।
हाँ हाँ यस, वो अरे नविका जी, गुस्सा और घबराहट इस बात का नहीं है इनको कि manipur के अंदर ये हिंसा हो गई, इस तरह की वारदात और घटना हो गई। गुस्सा और घबराहट इस बात का है वीडियो बाहर कैसे आया, सोशल मीडिया तक कैसे आया ये बात, किस तरह से हमारे भांडे फूट गए।
एग्जैक्टली, हमें वार्निंग मिल रहा है।
इंडिया टुडे ने इंटरव्यू लिया, उसमें उन्होंने कहा कि ऐसे तो सौ से ज्यादा मामले हो चुके हैं वहां पर, इसलिए हमने इंटरनेट बंद कर दिया।
कैसे आया? राइट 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 राइट।
शर्म आना चाहिए चीफ मिनिस्टर को, क्या ऐसे सीएम को वहां पे बैठने का अधिकार है? BJP की प्रवक्ता बैठी है, मैं महिला है, मैं इनका बहुत आदर सम्मान करता हूं। मैं पूछना चाहूंगा क्या ऐसे सीएम को जो रेप की घटनाएं छुपा रहा है उसको क्या कुर्सी पर बैठने का अधिकार है? क्या उसको रिजाइन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए?
Sunita Duggal जी, Sunita Duggal जी जवाब दीजिए।
मॉरल ग्राउंड पे इमीडिएटली रेजिग्नेशन होना चाहिए और जो भी इन्वॉल्व है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
आज बहुत आक्रोश है, आज देश में आक्रोश बहुत है, जवाब दीजिए।
देखिए, नहीं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं, आक्रोश है बिल्कुल। इस बात को प्रधानमंत्री जी ने भी बिल्कुल स्पष्ट किया है कि क्रोध है अंदर, सबके अंदर क्रोध है इस बात को लेकर। 140 करोड़ जो जनता है आज उसको शर्मसार किया है इन घटनाओं ने, और इस बात की जवाबदेही जरूर जो है वो manipur सरकार की बनती है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। इस बात की भी जानकारी पूरी हासिल करनी चाहिए गृह मंत्री जी को कि वहां पर जो है ये घटना जो हुई है इसमें इसमें गिरफ्तारी करने में या कि इस तरह की सारी उसमें इतना समय क्यों लगा, इस बात की भी जो है वो जरूर तहकीकात होनी चाहिए।
तहसीन पूनावाला।
सुनीता जी, उन महिलाओं ने ये स्टेटमेंट दिया है अंडर 164 कि वहां की जो पुलिस प्रशासन है उन्होंने उनको घर से निकालकर उस मॉब के हवाले किया। अब मैं आपसे पूछता हूं as a member of parliament, Manipur की सरकार ने क्या डीजीपी को सस्पेंड किया? कितने पुलिस को सस्पेंड किया? जीरो। अगर आज माननीय मुख्यमंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे तो पहले जो पुलिस वहां पे उपस्थित थे वो अब तक सस्पेंड क्यों नहीं हुए? वो अब तक, अ, उनको निकाला क्यों नहीं काम से? डीजीपी पर क्या एक्शन हुआ? चलो मुख्यमंत्री छोड़ दीजिए, रिजाइन नहीं किए, डीजीपी को आपने सस्पेंड किया?
देखिए, आप और हम यहां पर बैठकर इस बात की नहीं जानकारी कर सकते कि कितने लोग सस्पेंड हुए, कितने लोग सस्पेंड नहीं हुए, कितने लोग नौकरी से निकाले गए, कितने लोगों के ऊपर क्या कार्रवाई हुई, लेकिन ये बात जरूर है कि इस बात की जो है इंक्वायरी जरूर होनी चाहिए। एक जो है पूरी कमेटी की तरफ से कोई ऐसा जो है इस चीज की जरूर जांच की जानी चाहिए कि इतनी डिले जो हुई वो क्यों हुई और इतनी देर से जो गिरफ्तारी हुई वो क्यों हुई, इस बात की जांच जरूर होनी चाहिए।